हेलो फ्रेंड्स मेरे इस यूट्यूब वीडियो चैनल पे आपका स्वागत है आज इस वीडियो में मैं आपको चौदा और तरीक को पैदा होने वाले व्यक्तियों के सभाव के बारे में उनके भविश्या के बारे में कुछ बताना चाहूँगा यानि चौदा तरीक को जन्म लेने वाले लोगों का सभाव कैसा होगा और इनका ग्रह कौन सा है स्वामी ग्रह कौन सा है जानते है चौदा तरीक का जो स्वामी ग्रह है वैं बुद्ध है और बुद्ध को जोतिश में नौ ग्रहों का राजकुमार माना जाता है इस अंक वाले लोगों को बुद्ध जैसा ही वैभव और जीवन स्तर मिलता है यानि बुद्ध इनको अपने जैसा ही वैभव और जीवन स्तर परदान करता है 14 तरीक वाले लोग काफी स्टाइलिश होते हैं और वैसे ही डिजाइनर कपड़े पहना इने बहुत पसंद होता है और समानिता इनकी सभी से बहुत जल्दी दोस्ती हो जाती है और ये लोग सभी से अच्छी दोस्ती निबा सकते हैं दोस्तों के लिए जितने उदार और शुब चिंतक हैं कि दुश्पनों के लिए उतने ही बुरे और खतरनाक भी हो सकते हैं 14 तरीकों जन्मिव्यक्ति और इन लोगों को 14 जिनका बर्डे है उनको मैं वार देना चाहूंगा सबसे पहले जो शुब है इनके लिए वो है बुद्वार और शुक्रवार ये दोनों ही वार इनके लिए और अगर इनको rung की choice करनी है तो इनको बताना चाहूंगा कि इनके लिए हल्का ब्राउन, सफेद और चमकदार रंग जिनने हल्की सी चमक हो बहुती लाबडायक नहीं आए और इनहीं ब्राउन और सफेद रंग जीसे कलर कपड़ों की choice के color लेने चाहिए और इने कहरे रंग के कपड़े कम से कम पहना चाहिए यानि अगर ब्राउन भी लेना है तो डार्क ब्राउन ना ले हलका लाइट ब्राउन ले और डार्क कलर के कपड़े ये कम से कम पहने इनके लिए मीने की तीन तारीखे हैं जो बहुत शुब हैं तारीखे है 5, 14 और 23 यानिकAR 5, 14 एंड 23 ये तीनों तरीखे इन के लिए बहुत ही भागयाशाली है इन तारीखों को ये अपना कोई काम शुरू करें या हफते के बुद्वार ये शुक्रवार के दिन आपना कोई नया काम शुरू करें तो इनके लिए वह काम बहुत ही सही रहेगा और इनका वो काम बड़ी असानी से बन जाएगा आगे बढ़ते हैं अगली तारीक की तरफ यानि 15 तारीक तो आएए जानते हैं 15 तारीक को जन्मे जो व्यक्ति हैं उनका सभाव कैसा होगा तो दोस्तों ये मेरा अनालसिस था 14 तरीक के जन्मे लोगों का तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो मैं चाहूंगा कि आप मेरे इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और साथी साथ मेरा ये चैनल भी सब्सक्राइब करें ताकि मैं आपके लिए ऐसे ही औ और चानकरी भरे वीडियो से लेकर समय समय पर आता रहा हूं मेरा ये वीडियो वाच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद